Hello friends, welcome back to my channel. आज एक और वीडियो आपके साथ में शेयर करने के लिए आई हूँ। जो लोग फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो को देख रहे हैं, मैं आपको बता देना चाहती हूँ, छोटी छोटी stories, paragraph ऐसे मैं आपके साथ शेयर करती रहती हूँ, जिनसे हम बहुत सारी new words सीखते हैं, अपनी Vocabulary को improve करते हैं। साथ ही जो भी grammer दी जाती है मैं कोशिश करती हूँ कि easy way में आपको explain कर सकूँ। सो येस, आज का जो हमारा टॉपिक है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, साथ ही इंटरेस्टिंग भी है। तो हमारे टॉपिक का नाम है आज का Happiness मीन्स खुशी, और देखते हैं क्या है इसके अंदर। Happiness is something which we cannot or can't describe in words. It can only be felt from someone's expression of a smile. Happiness is something. Happiness is something यानी कि Happiness means होता है खुशी, is means है, something means कुछ या कोई चीज़। खुशी कोई चीज़ है या कुछ है, which जिसे we cannot describe. We means हम, cannot यानी कि नहीं सकते, डिस्क्राइब मीन्स होता है बयां करना या वर्णन करना। खुशी कोई चीज़ है जिसे हम बयां नहीं कर सकते इन वर्ड्स, शब्दों में, ठीक है। खुशी कोई चीज़ है जिसे हम बयां नहीं कर सकते शब्दों में, या खुशी कोई चीज़ है जिसे हम शब्दों में बयां नहीं कर सकते। It can only be felt. It can यह सकते हैं, ओनली केवल, यह सकते हैं ओनली केवल, बी फेल्ट यानी कि महसूस होना, बी मीन्स होता है होना, फेल्ट यानी कि महसूस करना। तो इसे केवल महसूस कर सकते हैं from someone's expression of a smile. From someone's यानी कि किसी के, एक्सप्रेशन ऑफ स्माइल मीन्स होता है, एक्सप्रेशन मीन्स होता है मुख की आकृति, यानी कि चेहरे पे जो भाव आ रहे हैं, चेहरे के जो एक्सप्रेशंस आ रहे हैं ऑफ अ स्माइल, उनके चेहरे की स्माइल को देख करके, उनकी खुशी को देख करके केवल इसे महसूस कर सकते हैं या किया जा सकता है, ठीक है। लाइक वाइज, इसी तरह या इसी प्रकार, Happiness is a signal और identification of good and prosperous life. Happiness यानी कि खुशी, इज मीन्स है, अ मीन्स एक सिग्नल यानी कि संकेत। इसी तरह या इसी प्रकार खुशी एक संकेत है और आइडेंटिफिकेशन, आइडेंटिफिकेशन मीन्स होता है पहचान। इसी प्रकार या इसी तरह खुशी एक संकेत और पहचान है, संकेत या पहचान है of good and prosperous life. Of यानी कि का, की, के, मैं आपको बहुत बार बताया, ऑफ का use most of the time हम का, की, के बताने के लिए करते हैं। तो गुड यानी कि अच्छी लाइफ, अच्छी लाइफ का और प्रॉस्पेरस लाइफ का यानी कि समृद्ध लाइफ का संकेत या पहचान है। खुशी प्रॉस्पेरस लाइफ का यानी कि अच्छी और प्रॉस्पेरस लाइफ का पहचान है। Happiness very simple to feel. Happiness is very simple यानी कि खुशी जो है वो बहुत सरल है या बहुत आसान है टू फील। फील मीन्स महसूस करने के लिए, ठीक है। Happiness यानी कि खुशी, इज मीन्स है, वेरी मीन्स बहुत, सिंपल यानी कि सरल या आसान, टू फील, फील करने के लिए खुशी जो है बहुत आसान है।
या बहुत सरल है फील करने के लिए and difficult to describe and difficult और कठिन है टू डिस्क्राइब डिस्क्राइब मीन्स क्या होता है? डिस्क्राइब मीन्स मैंने आपको पहले बताया, वर्णन करना या बयां करना। कहते हैं ना हम उस चीज़ के बारे में बताया, बताना। खुशी कैसी, आप कैसे बताओगे? सिर्फ हम अपनी स्माइल से बता पाते हैं ना कि आज मैं बहुत खुश हूँ। कुछ शब्दों को बोल दोगे पर कैसा महसूस कर रहे हो उसके लिए हमारे पास शब्द नहीं होते। तो यहाँ पर इसीलिए इस टर्म को यूज़ किया है कि डिफ़िकल्ट टू डिस्क्राइब, यानी कि उसको बयां करना कठिन है। मोर ओवर, इसके अलावा आप लोगों को याद हो गया है, आई नो लास्ट वीडियो में आपने मुझे बताया, बहुत सारे कमेंट्स आए कि मोर ओवर का मीनिंग इसके अलावा या इसके साथ साथ भी है, ठीक है। Happiness comes from within, comes यानी कि आती है। ये हमारा क्या हो गया, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस हो गया। बहुत बार मैं आपको ये चीज़ बता चुकी हूँ क्योंकि कम के साथ में एस या ई एस का यूज़ हम वहीं पर करते हैं। फ्रॉम विद इन यानी कि अंदर से, फ्रॉम मीन्स होता है से, विद इन यानी कि अंदर से, हम बोलते हैं ना विद इन, विद इन यानी कि आपके खुशी अंदर से आती है, ठीक है, खुशी आपके अंदर से आती है। अब यहाँ पे विद इन का यूज़ एक चीज़ याद रखिएगा, आप विद इन का यूज़ किसी भी थिंग्स के साथ में नहीं कर सकते, किसी भी चीज़ के साथ में नहीं कर सकते कि वो सामान जो है वहाँ अंदर कमरे में रखा है तो आप विद इन रूम नहीं बोलेंगे वहाँ पर, ये चीज़ याद रखिएगा, ठीक है। इन द रूम हम बोलते हैं ना तो वहाँ पे आपको विद इन नहीं बोलना, ये सिर्फ आ, हमके हमारे फीलिंग्स के बारे में जब हम बोलते हैं तब वहाँ पर यूज़ करते हैं। एंड और no one can steal, no one यानी कि कोई नहीं, कैन मीन्स सकता है, कैन का जो यहाँ पे क्या करा, पावर है ये, ठीक है। स्टील मीन्स चुराना, कि कोई नहीं चुरा सकता है, किसी के अंदर इतनी पावर नहीं है कि कोई चुरा ले आपकी योर Happiness, आपकी खुशी को। एवरी डे, हर एक दिन या रोज़ाना, दोनों ही आप बोल सकते हैं। वी सी, हम देखते हैं, वी के साथ में ओनली सी है यानी कि हम देखते हैं, सिंपल प्रेजेंट टेंस हो गया हमारा ये। एंड मीट और मिलते हैं पीपल, लोगों से, ठीक है। We see and meet people, हम लोगों से, लोगों को देखते हैं और मिलते हैं। हु लुक हैप्पी, जो खुश दिखते हैं। फ्रॉम द आउटसाइड, जो हमें बाहर से खुश दिखते हैं, बट लेकिन deep down they are broken. Deep down का मतलब क्या होता है, गहराई में जाना, या फिर इसका एग्जैक्ट वर्ड अगर हम देखें, इस ये जो है हमारे एक तरीके से फ्रेज भी बनती है बहुत बार असलियत में, ठीक है। डीप डाउन मीन्स असलियत में, असल में, कि गहराई में वो इंसान कैसा है। अगर इस वर्ड को हम समझें, डीप डाउन मीन्स गहराई में। They are broken, they are वे हैं, ब्रोकन यानी कि टूटे हुए हैं। आर के साथ में थर्ड फॉर्म का यूज हो रहा है, यानी कि कोई भी काम पहले से हुआ हुआ है। जब कोई काम पहले से हो गया होता है तब, और प्रेजेंट में बोलते हैं कि वो काम हुआ है, तब हम आर के साथ में इज आर एम के साथ में जो है थर्ड फॉर्म का यूज करते हैं। दे आर ब्रोकन, वो टूटे हुए हैं। एंड और आर सैड, और दुखी हैं फ्रॉम द इनसाइड, और वो अंदर से दुखी हैं, ठीक है। सिंपल है, इजी, आई थिंक आपको समझ में आ रहा होगा। For many people, for many people यानी कि बहुत से लोगों के लिए। Money is the main cause, money यानी कि पैसा, is the main cause, sorry मैं हमेशा पैसा बोलती हूँ, मनी मीन्स रुपया होता है, ठीक है, करेंसी हम जिसे बोलते हैं। Is the main cause, main यानी कि मुख्य, कॉज यानी कि कारण।
मनी जो है वो मुख्य कारण है ऑफ हैप्पीनेस और ग्रीफ। हैप्पीनेस यानी कि खुशी का और ग्रीफ यानी कि दुख का। फॉर मैनी पीपल, बहुत से लोगों के लिए पैसा जो है वो मुख्य कारण है खुशी या दुख का। Simply but this is not, लेकिन, बट यानी कि लेकिन, दिस इज नॉट यह नहीं है। देखिए बट का यूज हम कहाँ पर करते हैं, जब हम किसी भी बात का उल्टा बोलना चाहते हैं कि मैं जाऊंगा लेकिन मुझे ये काम है, ठीक है, मैं जाऊंगा लेकिन मुझे ये काम है, तो यहाँ पर क्या हो गया, मैंने उस सेंटेंस को जो है अलग कर दिया। But this is not right, लेकिन ये सही नहीं है। Money can buy you food, luxurious house, healthy lifestyle, servants and many more. Money can buy, money खरीद, मनी से खरीद सकते हैं। Money can buy you food, money से आप फूड खरीद सकते हैं यानी कि भोजन खरीद सकते हैं। और यहाँ पे कैन का यूज़ किया हुआ आपकी पावर बताने के लिए, आपकी पावर ही तो है ना कि आप चीज़ों को खरीद सकते हैं। लग्जूरियस हाउस यानी कि आलिशान घर खरीद सकते हैं। हेल्दी लाइफस्टाइल यानी कि हेल्दी यानी कि स्वस्थ लाइफस्टाइल जीवन शैली आप खरीद सकते हैं। सर्वेंट्स नौकरों को आप खरीद सकते हैं। And many more facilities, and many more यानी कि बहुत अधिक फैसिलिटीज यानी कि सुविधाएं, और भी आप बहुत सी सुविधाएं खरीद सकते हैं। बट लेकिन money can not buy you happiness, money यानी कि पैसा कैन नॉट बाय नहीं खरीद सकती, यू तुम्हारे लिए हैप्पीनेस यानी कि मनी जो है पैसा तुम्हारे लिए खुशी नहीं खरीद सकता। सिंपली अब देखा बट का यूज यहाँ पे क्या हुआ कि वो ये सब चीजें तो खरीद सकती है लेकिन वो ये काम नहीं कर सकती, तो यहाँ पे लेकिन हमने इसीलिए यूज किया। बट का यूज हम ज्यादातर वहीं करते हैं जब हमें किसी चीज का विरुद्ध बोलना होता है, उसके अगेंस्ट बोलना होता है, ठीक है, सिंपल वे में। एंड और if money can buy happiness, अगर मनी यानी कि रुपया या पैसा कैन बाय हैप्पीनेस, अगर रुपया या पैसा खुशी खरीद सकता, ठीक है, बाय मीन्स खरीदना, हैप्पीनेस यानी कि खुशी खरीद सकता, देन तब the rich would be the happiest person on the earth. तो रिच जो हैं, जो अमीर लोग हैं, वुड बी मतलब वो होते, ठीक है, वुड बी मतलब होता है होते। ऐसा हम देखिए विल का ना पास्ट फॉर्म होता है वुड, इसको हम जब हम परसेप्शन करते हैं ना किसी भी चीज़ के बारे में सोचते हैं कि ऐसा होता, मेरे पास ना दस रुपए होते ना आज मैं आइसक्रीम खाता, है नहीं है मेरे पास पर मैंने ऐसा सोचा कि मैं आइसक्रीम खाता, तो वहाँ पर हम वुड का यूज़ करते हैं। मोस्ट ऑफ द टाइम इसका सेंटेंस जो एंड होता है वो ता है तीहे से होता है, होता, सॉरी ता है नहीं ता से, होता या करता, ठीक है, मैं ये करता, मैं ये सोचता, मैं ये हंसता, मैं ये पहनता, इस तरीके से। तो जो रिच है, अमीर लोग जो हैं वो सबसे हैप्पीएस्ट पर्सन होते इस धरती के ऊपर। बट लेकिन वी सी, हम देखते हैं कॉन्ट्रेरी इमेज, कॉन्ट्रेरी यानी कि विपरीत इमेज, यानी कि इसके बिल्कुल अलग वाली इमेज ऑफ द रिच, अमीर लोगों की हम इसके बिल्कुल विपरीत या इससे बिल्कुल अलग इमेज छवि को देखते हैं। एज क्योंकि they are sad, fearful, anxious and anxious, stressed and, क्योंकि वे दे आर सैड क्योंकि वे दुखी हैं, फियरफुल यानी कि डरे हुए हैं, एंशियस यानी कि घबराए हुए हैं या वो चिंतित हैं बहुत ज़्यादा, स्ट्रेस मीन्स क्या होता है, तनावग्रस्त हैं, उन्होंने बहुत ज़्यादा तनाव लिया हुआ है। बट लेकिन वी सी हम देखते हैं अ कॉन्ट्रेरी इमेज यानी कि एक विपरीत छवि को ऑफ द रिच, रिच यानी कि अमीर लोगों की विपरीत छवि को देखते हैं क्योंकि वे कैसे हैं, वे दुखी हैं, डरे हुए हैं, चिंतित हैं, तनाव में हैं और वे डरे हुए हैं, चिंतित हैं, तनाव में हैं और suffering from various problems, suffering यानी कि वो पीड़ा में है, वो सफर कर रहे हैं, वो पीड़ित हैं फ्रॉम वेरियस प्रॉब्लम्स, वेरियस यानी कि विभिन्न प्रॉब्लम्स यानी कि समस्याओं से वो पीड़ित हैं। सिंपली इस तरीके से इन एडिशन शामिल करते हुए, शामिल करने के साथ साथ या इसमें शामिल करते हुए, इसमें जोड़ते हुए। देखिए वर्ड्स को ना एक चीज़ हमेशा याद रखिए, जब आप रेगुलर बेसिस पे पढ़ते हैं किसी भी चीज़ को, नियम बनाइए कि आपको फाइव मिनट्स ही पढ़ना है, आपको टेन मिनट्स ही पढ़ना है। मैं डेली वीडियो डालती हूँ और सिर्फ ten to twelve, twelve minutes, thirty minutes की ऑलमोस्ट, इससे ज़्यादा की नहीं डालती। तो सिंपली वहाँ पर क्या होता है, हम डेली प्रैक्टिस कर रहे हैं और इतने से टाइम में ना हमें चीज़ें अगर याद हो रही हैं, इन एडिशन अगर आप लोगों को याद हो गया है, इट मीन्स कि आपके माइंड में वो कहीं बैठ गया और आपको वो चीज़ याद हो रही है, ठीक है। इन एडिशन इसमें शामिल करते हुए, इसमें जोड़ते हुए, दे हैव मनी उनके पास पैसा है, स्टिल फिर भी, ठीक है, दे हैव मनी उनके पास पैसा है, स्टिल फिर भी, they lack in social life, they lack उनकी कमी है इन सोशल लाइफ यानी कि उनके सामाजिक जीवन में कमी है, विद देयर फैमिली उनके परिवार के साथ, स्पेशली देयर वाइफ्स, स्पेशली यानी कि खास तौर पर या खास कर उनकी वाइफ्स के साथ में, उनकी, अ, बीवियों के साथ में, इस तरीके से आप बोल सकते हैं। नॉर्मली ये चीज़ जो हम देखते हैं कि बहुत अमीर अमीर जो लोग होते हैं उनका जो है समाज में वो चर्चित बहुत हैं, बट उनको लोग कम ही उस तरीके से, अ, अप्रोच कर पाते हैं, मिल नहीं पाते, बातें नहीं हो पाती उस तरीके से, ठीक है। एंड और this is the main cause of divorce among them, this is the main cause, यह मुख्य कारण है ऑफ डिवोर्स यानी कि तलाक का, अमोंग देम उनके बीच में तलाक का ये मुख्य कारण है। क्योंकि आप लोगों ने ये, अ, अब देखिए यहाँ पे ना मैं एक चीज़ बोल देना चाहती हूँ आपसे कि आप यहाँ पे ये मत सोचिए कि इसमें आपने तलाक क्यों डाल दिया, बीवी क्यों डाल दिया, इसलिए नहीं, ये सिर्फ एक टॉपिक के तौर पे मैं आपको ये बताया है क्योंकि आपने खुद देखा होगा कि इतने बड़े-बड़े सेलिब्रिटीज़ हैं, इतने बड़े-बड़े नेता हैं जिनके पास में बहुत सा पैसा है, बट उनकी वाइफ उनसे अलग हो जाती हैं या वो अपनी वाइफ से अलग जाते हैं। उसका रीज़न यही होता है क्योंकि वो खुश नहीं होते हैं, सिंपली ये कहने का मतलब है, ठीक है। अब हमारा टाइम है थ्री वर्ड्स का, इन तीनों वर्ड्स से आपको सेंटेंस बनाने हैं, कमेंट बॉक्स में लिखना है। तो फर्स्ट वर्ड है हमारा आज का सिग्नल यानी कि संकेत देना, ठीक है, या एक तरीके से इशारा करना, वो भी आप समझ सकते हैं। फैसिलिटीज यानी कि सुविधाएँ, ठीक है, फैसिलिटीज यानी कि सुविधाएँ, एंड कॉन्ट्रेरी यानी कि विपरीत, किसी भी चीज़ के विरुद्ध होना या किसी भी चीज़ का अलग होना।
बहुत ही सिंपल वे में। अब टाइम है थ्री वर्ड का डिक्टेशन के। सो फर्स्ट जो डिक्टेशन का हमारा वर्ड है वो है एक्सप्रेशन। एक्सप्रेशन डिक्टेशन का फर्स्ट वर्ड। सेकेंड वर्ड है हमारा प्रॉस्पेरस, प्रॉस्पेरस एंड थर्ड वर्ड है लग्जूरियस, लग्जूरियस। फर्स्ट है expression, prosperous, luxurious. I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। लास्ट बहुत सारी वीडियोस मैं आपके साथ में शेयर कर चुकी हूँ, आपके काफ़ी सारे कमेंट आते हैं मैम कि हमें शुरू से वीडियो देखनी है, तो मैंने प्लेलिस्ट बनाया हुआ है, हर वीडियो में मैं आपको प्लेलिस्ट भी शेयर करती हूँ। सिंपली आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से वो भी देख सकते हैं और मेरे चैनल पर जाकर के भी ईजिली आपको मिल जाएगा। ये टॉपिक कैसा लगा है प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Thank you so much.